डियर स्टूडेंट, आपका स्वागत है फिजिक्स के एक बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो में। तो स्टूडेंट, इस वीडियो में मैं आपको exercise 3.1 जो कि फिजिक्स का एक बहुत ही महत्वपूर्ण numerical है, तो मैं आपको solve करके दिखाऊंगा और ये भी समझाऊंगा कि numerical को किस प्रकार solve किया जाता है स्टेप बाय स्टेप। तो ये आप अपने एनसीईआरटी बुक में पेज नंबर 127 पर देख सकते हैं। तो चलिए देखते हैं कि इस numerical को किस प्रकार से आप solve करेंगे। तो एक चीज यहाँ पर आपको और जानने की आवश्यकता है कि जो ये numerical है वो विद्युत धारा चैप्टर से लिया गया है, यानी कि ये विद्युत धारा चैप्टर है और इसी का ये numerical है। ठीक है, तो चलिए देखते हैं कि ये numerical आप किस प्रकार से solve करेंगे। तो exercise 3.1, तो क्वेश्चन क्या है, किसी कार की संचायक बैटरी का विद्युत वाहक बल 12 वोल्ट है। तो अगर आपको numerical solve करना है अच्छे से तो सबसे पहले क्वेश्चन को ध्यान से पढ़िए, उसके बाद आप फार्मूला लगाइए जिससे आपका आंसर अच्छे से आसानी से आ जाएगा। तो देखिए क्वेश्चन क्या है, किसी कार की संचायक बैटरी का विद्युत वाहक बल 12 वोल्ट है। ठीक है, तो जो यहाँ पर विद्युत वाहक बल दिया गया है वो 12 वोल्ट है। यदि बैटरी का आंतरिक प्रतिरोध, आंतरिक प्रतिरोध स्मॉल are आंतरिक प्रतिरोध को डिनोट करते हैं, ठीक है, तो ये कितना है 0.4 ओम, यानी कि 0.4 ओम है। तो बैटरी से ली जाने वाली अधिकतम धारा का मान क्या होगा। तो बच्चों सबसे पहले आपने क्वेश्चन पढ़ा कि किसी कार की संचायक बैटरी का विद्युत वाहक बल जो है वो है 12 वोल्ट, बैटरी का आंतरिक प्रतिरोध स्मॉल are है 0.4 ओम और बैटरी से ली जाने वाली धारा को आपको ज्ञात करना है। तो कैसे ज्ञात करेंगे, सॉल्यूशन देखिए। तो हम इसको solve करने के लिए सबसे पहले लिखेंगे कि क्या क्या इसमें दिया हुआ है। देखिए सबसे पहले दिया हुआ है विद्युत वाहक बल। तो विद्युत वाहक बल को हम लोग डिनोट करते हैं ई से, ठीक है, कैपिटल ई से। तो कैपिटल ई कितना दिया हुआ है स्टूडेंट, क्वेश्चन में लिखा है 12 वोल्ट, ठीक है। तो जो कैपिटल ई है वो 12 वोल्ट, यानी कि विद्युत वाहक बल जो है वो 12 वोल्ट है। अब आगे पढ़िए क्वेश्चन को, यदि बैटरी का आंतरिक प्रतिरोध स्मॉल are, तो आंतरिक प्रतिरोध इसका क्या है स्मॉल are, तो स्मॉल आर इक्वल टू कितना दिया हुआ है 0.4 ओम, ठीक है। आंतरिक प्रतिरोध के बारे में और विद्युत वाहक बल के बारे में अगर आप नहीं जानते हैं तो इसकी परिभाषा और सूत्र के साथ मैं इन दोनों का अलग-अलग वीडियो बना चुका हूं, वहां से जाकर आप लोग देख सकते हैं, ठीक है, कि विद्युत वाहक बल क्या होता है, इसका फार्मूला क्या होता है, आंतरिक प्रतिरोध क्या होता है, इसका फार्मूला क्या होता है, ये सब मैं पहले भी बता चुका हूं विस्तार से, ठीक है। तो देखिए इसमें हमने ई दिया हुआ था उसको लिखा 12 वोल्ट, स्मॉल are आंतरिक प्रतिरोध दिया हुआ था 0.4 ओम। अब देखिए हमें ज्ञात क्या करना था, बैटरी से ली जाने वाली अधिकतम धारा का मान। तो इसमें से जो अधिकतम धारा ली गई है उसका मान हमें ज्ञात करना है। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो जैसा कि कितना भी अगर हार्ड क्वेश्चन है, तो उसका सॉल्यूशन क्या है, उसका फार्मूला। अगर आपको फार्मूला पता है तो आप numerical अच्छे से लगा सकते हैं। तो देखिए फार्मूला यहाँ पर आपको कौन सा अप्लाई करना है, तो इस फार्मूले को लर्न कर लीजिए। तो एक फार्मूला होता है capital E equal to I R, ठीक है, ये एक फार्मूला होता है। तो आप लोग इसे अच्छे से देख लीजिए, इसी पर देखिए बेस्ड numerical है। तो E equal to capital E equal to capital I into यहाँ पर स्मॉल are रहेगा, ठीक है। तो आप लोग यहाँ पर इसे नीचे लिख दीजिए capital E equal to I and into small R, ठीक है। तो ये आपका फार्मूला है। अब देखिए हमें इस numerical में यही फार्मूला अप्लाई करना है। आप लोग कैसे करेंगे, तो देखिए अब हमें ज्ञात क्या करना है, ये कैपिटल I ज्ञात करना है, क्योंकि ये धारा है, ठीक है, और धारा ही यहाँ पर हमें ज्ञात करना है। यहाँ पर देखिए, तो देखिए हम लिख सकते हैं इसी फार्मूले को I equal to इस आई, अगर हम आई बराबर लिखें तो ई अपान ये जो स्मॉल are इधर मल्टीप्लाई में है यानी कि गुणे में है तो इधर जाएगा तो क्या हो जाएगा, भाग हो जाएगा, तो स्मॉल are. अब देखिए ये फार्मूला हमें प्राप्त हो चुका है। तो अब यहाँ पर अगर हम लोग अप्लाई करें इस फार्मूले को तो आप लोग देख सकते हैं ये कैपिटल ई कितना दिया हुआ है, ऊपर देखिए क्वेश्चन में, तो देखिए 12 वोल्ट कैपिटल ई दिया हुआ है, तो 12 वोल्ट हमने यहाँ पर लिख दिया। और स्मॉल are कितना दिया हुआ है यहाँ पर देखिए 0.4 ओम। तो इतना तक तो आपको समझ में आ चुका होगा, मेरी आशा है। अब देखिए यहाँ पर आप लोग ओम को ना लिखिए अगर तो भी कोई इफेक्ट नहीं है, ठीक है। तो देखिए अब इसे हम लोग कैसे लिखेंगे, तो हम लोग यहाँ पर लिख देते हैं ट्वेल्व अपान जीरो पॉइंट फोर। अब आपको क्या करना है आगे, यहाँ पर अगर यहाँ पर आप नीचे पॉइंट हटाएंगे काटेंगे तो ऊपर कितना आ जाएगा, एक जीरो जो है बढ़ जाएगा। अब देखिए हमारा जो आ गया एक से बीस अपान चार यानी कि वन ट्वेंटी अपान फोर। अब इसे हम लोग काटेंगे तो फोर इंटू थ्री यानी कि इसका जो आंसर होगा इस numerical का, वो जो दी गई धारा है वो कितनी है, थर्टी एम्पियर, ठीक है, क्योंकि धारा को जो है एम्पियर से डिनोट करते हैं, यानी कि एम्पियर इसका यूनिट होता है धारा का। तो धारा का मात्रक क्या होता है, एम्पियर, ये भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है। तो नीचे देखिए यहाँ पर आप लोग कि आई बराबर कितना आया, यहाँ पर जब हमने वन ट्वेंटी अपान फोर किया तो थर्टी आया, तो आई बराबर थर्टी एम्पियर आपका आंसर आ गया, ठीक है। तो आशा करता हूं कि आपको ये numerical अच्छे से आप पसंद आया होगा और आप इसे आसानी से solve भी कर सकते हैं। तो चलिए हम लोग फिर से एक बार देखते हैं कि कैसे हमने इसे solve किया। तो ये आपके क्लास ट्वेल्व विद्युत धारा चैप्टर का 3.1 exercise numerical है। ये आपके 127 पेज पर दिया हुआ है। तो देखिए क्वेश्चन क्या था, किसी कार की संचायक बैटरी का विद्युत वाहक बल 12 वोल्ट है। यदि बैटरी का आंतरिक प्रतिरोध स्मॉल आर 0.4 ओम हो तो बैटरी से ली जाने वाली अधिकतम धारा का मान क्या है। तो देखिए यहाँ पर क्वेश्चन में दिया हुआ था कि कार की संचायक बैटरी का विद्युत वाहक बल, तो विद्युत वाहक बल को हम लोग डिनोट करते हैं इस कैपिटल ई से, तो कैपिटल ई इक्वल टू बारह वोल्ट। अब देखिए आंतरिक प्रतिरोध दिया हुआ है 0.4 ओम, तो small R equal to 0.4 ohm. हमें ज्ञात करना था बैटरी से ली जाने वाली अधिकतम धारा, तो धारा को ज्ञात करने के लिए एक फार्मूला आपको अप्लाई करना पड़ेगा। वो फार्मूला मैंने अप्लाई किया जिसमें तीनों आ रहे थे, तो वो है capital I equal to E upon R, या फिर ई बराबर आई अपान आर. ठीक है, अब देखिए ई दिया हुआ है बारह, आर दिया हुआ है जीरो पॉइंट फोर, अब जी बार बारह अपान जीरो पॉइंट फोर। ठीक है, अब यहां से हमने पॉइंट जब नीचे से काटा तो ऊपर एक जीरो ऑटोमेटिक बढ़ गया। ठीक है, अब हमने क्या किया, यहाँ पर वन ट्वेंटी अपान फोर किया और जब इनको मल्टी डिवाइड किया तो आया तीस एम्पियर, तो आई इक्वल टू तीस एम्पियर। तो स्टूडेंट आशा करता हूं कि आपको ये मेथड जो है समझ में आ चुका होगा और आप इस numerical को अच्छे से solve कर सकते हैं। इस फार्मूले से रिलेटेड numerical को, अदर numerical को भी solve कर सकते हैं। तो अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए। तो हम मिलेंगे एक नए वीडियो में और एक नए टॉपिक के साथ। तो तब तक के लिए।